फ्रेंड्स, आज हिंदी में टॉपिक है स्वर एवं व्यंजन। देखिए, स्वर और व्यंजन क्या होते हैं? भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण वर्ण को बोलते हैं अक्षर, और इंग्लिश में बोलते हैं लेटर। छोटी से छोटी ध्वनि भी वर्ण या अक्षर कहलाती है। लिखित रूप में भी वर्णों का प्रयोग किया जाता है, अतः भाषा के ज्ञान के लिए सर्वप्रथम वर्ण या अक्षर का ज्ञान होना ज़रूरी है। वर्ण की परिभाषा क्या है? कथित भाषा की मूल ध्वनियों को व्यक्त करने वाले चिन्हों को वर्ण कहते हैं, जैसे ए, उ, ए, ग, ट, प, व आदि। सभी भाषाओं की अपनी अपनी लिपि के वर्ण होते हैं। हिंदी की लिपि कौन सी है? देवनागरी, जिसमें 48 वर्ण है। वर्णमाला की परिभाषा क्या है? वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों का वर्गीकरण, उच्चारण के आधार पर वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। देखिए, स्वर कौन से होते हैं? जिन वर्णों के उच्चारण के समय बिना किसी रुकावट के मुख से वायु निकलती है वे स्वर कहलाते हैं। हिंदी में ग्यारह वर्ण स्वर होते हैं। ए, आ, ई, बड़ी ई, उ, उ, री री, ए, बड़ा ए, ओ। ठीक है, मैंने लिख रखे हैं। फिर स्वर के प्रकार, देखिए स्वर के प्रकार कितने होते हैं? उच्चारण के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और फल, फालतू स्वर। देखिए पेपर में ये भी पूछ लिया जाता है कि स्वर कितने प्रकार के होते हैं, तो वहां पे आपको लगाना है तीन, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और फालतू स्वर। ह्रस्व स्वर क्या होता है? जिन स्वर के उच्चारणों में सबसे कम समय लगता है, केवल एक मात्रा का समय, वे ह्रस्व स्वर हैं। जैसे ये चार होते हैं, ए, छोटा ई, ई बड़ा छोटा उ और री। दीर्घ स्वर क्या होता है? जिनके उच्चारण में एक मात्रा से अधिक समय लगता है वे दीर्घ स्वर कहलाते हैं। ये सात होते हैं। जो चार शुरू के चार छोड़ के बाकी सात यहाँ लिख दीजिए, ए बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, बड़ा ए, ओ, ओ। फालतू स्वर क्या होता है? जिन स्वर के उच्चारणों में मूल स्वर से लगभग तीन गुना समय लगता है उसे फालतू स्वर कहते हैं। जैसे ओम, तो ओम में जो ये बना हुआ है ओम, हे रोम, ये इसमें क्या है? फालतू स्वर है। बनावट के आधार पर स्वर दो प्रकार के होते हैं, मूल स्वर और संधि स्वर। मूल स्वर क्या होते हैं? जो स्वर बिना जोड़ के बनते हैं उन्हें मूल स्वर कहते हैं। ये चार होते हैं, ए, ई, उ, री। ह्रस्व स्वर भी यही होते हैं और मूल स्वर भी होते हैं, यही होते हैं। संधि स्वर, देखिए संधि स्वर क्या होते हैं? जो स्वर किसी के जोड़ से बनते हैं उन्हें संधि स्वर कहते हैं। जैसे जैसे A plus A equal to आ, आ का डंडा आ गया और वो सिंगल थे मूल स्वर, एक सिंगल ए था। ऊ प्लस ऊ बड़ा ऊ बनाना है, ठीक है, तो और छोटा ऊ होगा तो आपका मूल स्वर या ह्रस्व स्वर कहलाएगा। ऐसे E plus E, E, A plus E पे ए, ठीक है। सजातीय एवं विजातीय स्वर, ये देखिए ये दोनों प्रकार के स्वर निम्नलिखित हैं। सजातीय स्वर कौन से होते हैं? ए बड़ा आ, ए आ, ई बड़ी ई, उ बड़ा उ। विजातीय, इनमें भिन्न विजातीय स्वर होते हैं। स्वर के संबंध में अन्य महत्वपूर्ण बातें क्या हैं? इनमें ए की मात्रा नहीं होती, ए की सहायता से भी व्यंजन बोले जाते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, च, र।
ऐसे ए के बिना भी व्यंजन इस प्रकार लिखते हैं, क्या ख, इन पे नीचे हलंत लगी हुई है, जो तिरछी रेखा है, इसे बोलते हैं हलंत, ठीक है। फिर है स्वरों की मात्रा। स्वरों की मात्रा क्या होती है? देखिए, जब स्वरों को व्यंजन के साथ मिलाकर लिखा जाता है, स्वर कितने थे हमारे? ग्यारह, और उन्हें हम जब व्यंजन के साथ मिलाकर लिखेंगे तब केवल इनकी मात्रा ही लगाई जाती है। किसी स्वर के उच्चारण में जो समय लगता है उसे मात्रा कहते हैं। स्वरों की मात्रा इस प्रकार है, जैसे ए, ऐसे क्या बनेगा? गगन कमल। आ आ में क्या लगा हुआ? आ का डंडा, तो अब इससे क्या बनेगा? राम। राम में कहा है आ का डंडा? र के बाद आ का डंडा। नाम, न के बाद आ का डंडा। ई, छोटी ई है ये, तो छोटी ई ऐसे लिखते हैं जैसे शिमला, शिमला में छोटी आ का डंडा और ई की मात्रा है तो ठीक है। ऐसी किसका? बड़ी ई, बड़ी ई शीतल गीता, तो बड़ी ई लगती है पीछे। छोटा ऊ पुत्र, छोटा ऊ ऐसे बनता है। ये देखिए साइन दिए हुए हैं सब, ठीक है। ए ए की मात्रा क्या होती है? ये दो मात्रा चढ़ाते हैं। छोटा ए क्या होता है? सिंगल मात्रा आती है, ठीक है। ऐसी अंकी, बिंदी, अणे। अब है व्यंजन। व्यंजन क्या होता है? जिन वर्णों के उच्चारण के लिए स्वर की आवश्यकता उन्हें होती है उन्हें व्यंजन कहते हैं, ठीक है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजन होता है तैंतीस। व्यंजन व्यंजन भी तीन प्रकार के होते हैं।